आजाद हिंदुस्तान लाइव सच के साथ दर्मेंद्र मंडलोई ने नगर पंचायद परिशत खेतिया द्वरा बकाया 29 लाग से धिक बिजली बिलो का भुकतान ना होने पर आज कारेले का विदुद कनेक्शन विछेत कर दिया गया नगर पंचायद के लंबे समय से शेश रहे 29 लाग से धिक के बिलो के चलते विदुद कनेक्शन विछेत कर दिया गया मुख्य नगर पाली का अधिकारी नगर पंचायद खेतिया द्वरा 10 लाग रुपे की रकम जमा कराने ही तु कहा है वहीं जल प्रदाय और आमजनों के परिशानी को देखते हुए कनेक्शन जोड़ा गया पश्यम शेतर विदुद वित्रन कंपणी द्वारा लगातार विदुद बकाया बेलो की वसूली की जा रही है जिसके तहत खेतिया शेतर में अब तक 45 लाग से अधिक की वसूली की गई कुछ शास्की कारेलों के भी बकाया बेलो को लेकर संस्था प्रमुगर से चर्चा की गई वो भी शिक्र जमा किये जा रहे हैं खेतिया से राजेश नाहर के रिपोर सराज नगर पंचायत परिशद खेतिया का विद्धूत connection विच्षेत करने की बात सामने आई है क्या कारण रहे साँ खेतिया नगर परिशत का 32 क्नेक्षन विदित प्रदाईके हैं जिसमें वाटरवाक्स और स्ट्रिट लाइट की और कार्यालेगे हैं तो उसमें लगबाग 29 लाग से अधिक राजसी पकाया थी जिसमें चलते जो है नगर परिशत क्नेक्षन का विचेतिया था अगर पंचाय द्वारा कोई रखम जमा की जा रही है सर इस बावबत लगबक 10 लाग रुपे जमा करने का आस्वास अंदिया है और वरिश्टागी कारी यूज से चर्चागे तो बात जो है तने सकतो वापस जो बात रहे है लाल पश्चिम शेत्र वित्रण कंपनी द्वारा वसुली का विहान जारी है कितनी रखम अब तक जमा हो गई है अभी तक लगबक 50 लाग पेंगे सम्थिंग जो है रासी जमाप हो चुकी है और बाकी सहरी और प्रामेट चेत्र में भी बाकी उप्ताओं का भी जो है तनेकसर काटिक नावए की जा रही है 5 महीने में जो दि